सब लोग बोलते हैं पढ़ाई में मन नहीं लगता, क्या करें। कुछ लोग कहते हैं कि पढ़ाई में इंटरेस्ट ले लो, मन अपने आप लग जाएगा। कुछ लोग कहते हैं कि पढ़ाई में मन मन नहीं लग रहा तो छोड़ दो पढ़ाई, क्या करना है। अब ये जो पढ़ाई है, स्टडीज़ हैं, ये इम्पॉर्टेंट है या नहीं है, ये हम सबको पता है कि इम्पॉर्टेंट कितनी है और कितनी नहीं है। अब ऐसा तो हम नहीं सोच सकते कि बिना पढ़ाई किए हम सक्सेसफुल हो जाएंगे, है ना। कुछ ज़्यादा कर लेते हैं, कुछ कम करते हैं, पर करते सब हैं। और आज के एरा में, आज के इस करंट सिनेरियो में पढ़ाई से ज़्यादा प्रेशियस चीज़ कोई और है ही नहीं, है ना। अब इसमें इंटरेस्ट लिया कैसे जाए, या फिर इसको बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग कैसे बनाया जाए, या फिर मन कैसे लगाया जाए। बेसिक प्रॉब्लम यही होती है कि हमें लगता है कि यार नहीं, मन नहीं कर रहा, छोड़ो, यही होता है। तो जब भी हम पढ़ने बैठते हैं ना, अपनी स्टडीज़ को अपने फ्यूचर के साथ रिलेट करो। कैसे रिलेट करेंगे? अगर आप पढ़ रहे हो आज, तो आप सोचो कि आप क्यों पढ़ रहे हो, what do you want from this. अगर आप इनपुट अपना दे रहे हो तो उससे आपको आउटपुट क्या चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, अभी आप पढ़ रहे हो, आपको बैंक की नौकरी चाहिए, you have a set goal कि आज मैं पढ़ूंगा तो कल मुझे नौकरी मिल जाएगी, I will be employed, है ना। अगर आज आप पढ़ रहे हो, आपको लगता है कि कल मेरा कहीं पे भी सिलेक्शन हो जाएगा, कैट वैट मेरा क्लियर हो जाएगा, मुझे एम बी ए करनी आ गया, और मतलब आपके लिए एक गोल सेट है, तो you have to keep reminding yourself कि हाँ मेरा गोल सेट है, अगर मैं ये करूँगा तो ही मुझे वो मिलेगा, अदरवाइज़ मुझे नहीं मिलेगा। एंड ऑल्सो अगर आप पढ़ाई ही नहीं करोगे तो आपके पास कोई और ऑप्शन भी नहीं है जिससे आप सक्सेस ईजिली अचीव कर सकते हो। सबसे ज़्यादा ईजी चीज़ आजकल यही है कि हम लोग स्टडी के थ्रू कहीं ना कहीं निकल जाएं, है ना। अब या तो इंटरेस्ट हम लोग लेंगे, लेना ना लेना इज़ अ डिफरेंट थिंग, या तो इंटरेस्ट हमारा उसमें होगा या फिर नहीं होगा। बट हमेशा कोशिश करो जहाँ पे भी आप पढ़ रहे हो, whether it's your table and chair, whether it's your bedroom, कहीं पे भी, तो अपने जो सामने वाली वॉल है ना, उस पर आप हमेशा एक छोटा सा नोट या फिर किसी भी पेपर पर लिख के रखो कि आपका गोल क्या है, आपको करना क्या है। अगर वो आप हमेशा रोज़ अपने सामने देखते रहोगे कि हाँ मुझे अचीव करना है और ये अचीव कैसे होगा, सिर्फ स्टडी के थ्रू होगा, तभी आपको स्टडीज़ इंटरेस्टिंग लग सकती हैं, तभी आपको उससे एक अच्छा आउटपुट मिल सकता है। अगर आप नहीं ऐसा करोगे तो आप डिस्ट्रैक्ट होते रहोगे और आप पढ़ नहीं पाओगे, और इसका और कोई सॉल्यूशन भी नहीं है। इसका कोई यहाँ पे कोई रामबाण इलाज नहीं है जो मैं आपको दे दूँगी कि हाँ ये चूरन है, ये आप खा लो, इससे आप पढ़ लोगे, ऐसा कुछ नहीं है। आपके सिर्फ दिमाग का खेल है। अगर आपका दिमाग एकदम सही डायरेक्शन में जा रहा है अकॉर्डिंग टू you तो सब सही होगा। अगर आपका दिमाग नहीं सही डायरेक्शन में जा रहा, आपको पता ही नहीं है कि आपका गोल गोल क्या है, आपका गोल अचीव कैसे होगा, तो एकदम सब कुछ खत्म हो जाएगा। So decision is yours, take wisely. And also जो मैंने कहा है उसको लिख के अपने सामने वाली दीवार पे रख लेना, ताकि आपका ध्यान उस पर दिन में सौ बार पड़े और सौ बार जब भी आप डिस्ट्रैक्ट होने लगो तब आपका माइंड वहीं आ जाए जहाँ होना चाहिए। Good luck.